Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो इस वीडियो में हम लोग कुछ New Notification IGNOU की तरफ से रिलीज की गई है उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ एग्जाम फॉर्म और असाइनमेंट सबमिशन में जो आप लोग को प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है उसके बारे में बात करेंगे और कुछ न्यू अपडेट IGNOU की तरफ से की गई है उन सभी चीजों के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसी तरह से ट्रस्टेड और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग मुझे कभी भी कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए कि कैसे कॉल करना है ऊपर कार्ड में दिया वीडियो का लिंक चेक करें, उससे आपको समझ में आ जाएगा। तो जो सबसे पहला कंसर्न है स्टूडेंट के अंदर वो यही है कि असाइनमेंट सबमिशन का लास्ट डेट और एग्जाम फॉर्म का लास्ट डेट एक्सटेंड होगा या नहीं होगा। पहले आप लोग ये समझ लो कि 31 अक्टूबर तक लास्ट डेट जो था उसके बाद से एक्सटेंड होते आ रहा है। अभी चांसेस है भी 50-50 चांसेस है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं 31 दिसंबर रात के आठ बज के दस मिनट में, अभी तक तो कोई भी असाइनमेंट सबमिशन या एग्जाम फॉर्म सबमिशन का लास्ट डेट एक्सटेंड नहीं किया गया है, लेकिन चांसेस अभी भी है कि एक्सटेंड हो जाए। मतलब आज नोटिफिकेशन नहीं आया है तो कल आ सकता है या फिर परसों आ सकता है, लेकिन चांसेस अभी भी है। लेकिन जिसका भी असाइनमेंट कंप्लीट हो गया है वो लास्ट डेट एक्सटेंड होने का आप लोग वेट मत करो, क्योंकि जितने भी बड़े बड़े रीजनल सेंटर हैं, चाहे वो कोलकाता रीजनल सेंटर हो, चाहे दिल्ली 1 हो, चाहे दिल्ली 2 हो, सभी का गूगल फॉर्म का लिंक अभी फिलहाल काम कर रहा है, आप लोग सबमिट कर सकते हो। ये देखो कोलकाता का दो, अ, लिंक बनाया गया है, अ, गूगल फॉर्म का, दोनों लिंक ही काम कर रहा है। एक यहाँ पे link for submission of assignment एक है और एक अल्टरनेटिव लिंक है, तो दोनों ही लिंक मैंने ओपन किया, देखो दोनों ही गूगल फॉर्म काम कर रहा है। बहुत से स्टूडेंट का दोपहर में मैंने, अ, सबमिट किया अपने एंड पे, उनसे नहीं हो रहा था तो, तो सबमिट हो गया, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो आप लोग कर सकते हो। अभी भी 4 घंटा आपके पास टाइम है, 12 बजे तक आप सबमिट कर सकते हो। प्लस दिल्ली 2 के भी जो भी गूगल फॉर्म बनाया गया है वो भी वर्क कर रहा है, और साथ ही साथ में, अ, एक और जो दिल्ली 1 रीजनल सेंटर की तरफ से जो गूगल फॉर्म बनाया गया है वो भी काम कर रहा है। ठीक है, जितने भी रीजनल सेंटर ने असाइनमेंट सबमिशन करने की फैसिलिटी गूगल फॉर्म से स्टार्ट की है उनका भी गूगल फॉर्म काम कर रहा है। बहुत से रीजनल सेंटर का गूगल फॉर्म में एरर आ रहा है, लेकिन उसको 3-4 बार रीलोड करने से हो जा रहा है। मैंने जब दिल्ली 1 रीजनल सेंटर का जो असाइनमेंट सबमिशन करने के लिए जो गूगल फॉर्म है उसको ओपन किया तो पहले एरर आ रहा था, लेकिन फिर मैंने 3-4 बार रीलोड किया तो उसके बाद से ये फॉर्म ओपन हो गया। उसी तरीके से कोलकाता रीजनल सेंटर के साथ भी सेम चीज हुआ था, 3-4 बार रीलोड करोगे तो हो जाएगा। सब कोई एक ही साथ सबमिट कर रहा है ना, इसीलिए ऐसा हो रहा है। हालांकि अभी भी चांसेस है कि आप लोग का असाइनमेंट सबमिशन का, अ, लास्ट डेट एक्सटेंड हो जाए। आज नोटिफिकेशन नहीं आया तो कल आ सकता है या फिर परसों आ सकता है, ठीक है। लेकिन आप लोग उस चीज का वेट मत कीजिए, आज किसी भी तरीके से कोशिश कीजिए कि 12 बजे तक, अ, सबमिट कर दो। मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूं, अगर हो जाएगा तो डेफिनेटली आपको बताया जाएगा। जब तक रजिस्ट्रार साइन नहीं करेंगे तब तक तो, अ, नोटिफिकेशन रिलीज नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो आप लोग कोशिश करो कि आज सबमिट कर देने के लिए, और अगर बाई चांस डेट एक्सटेंड नहीं हो रहा है तो कोई बहुत ज्यादा पहाड़ नहीं टूट जाएगा, 2 महीना बाद फिर से आप लोग असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो, ठीक है। मार्च से ही स्टार्ट हो जाता है सबमिट करने का, ठीक है। तो वो मैंने एज अ रेयर केस बताया कि अगर नहीं हुआ और आप लोग का मीन्स डेट भी चला गया तो फिर आप मार्च में भी सबमिट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कोशिश करो कि आज ही सबमिट कर देने के लिए, ठीक है। एग्जाम फॉर्म का भी सेम चीज वही हो रहा है। एग्जाम फॉर्म का देखो ये पोर्टल ओपन हो रहा है, बहुत से स्टूडेंट का ये भी ओपन नहीं हो रहा है, यहाँ पे एरर शो कर रहा है और सेम वही प्रॉब्लम एग्जाम फॉर्म के साथ भी हो रहा है, वहां पे आपको इंटरनल सर्वर एरर आ रहा है, लेकिन इसे कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये पेज जो है ना जस्ट यहाँ पे रिलोड कर दोगे तो पांच छह मिनट लग रहा है, उसके बाद से वो पेज लोड हो जा रहा है। उसी तरीके से इंटरनल सर्वर एरर आपका जब पेमेंट पेज पे आ रहा है तो उसको फिर से बैक करो, फिर एंटर करो, फिर बैक करो, एंटर करो, तो तीन चार बार करने से हो जा रहा है। मैंने बहुत से स्टूडेंट का आज एग्जाम फॉर्म फिलअप किया अपने एंड पे और सभी का एग्जाम फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो गया। तो इस तरीके से आप लोग करो बारह बजे तक, होपफुली आपका एग्जाम फॉर्म सबमिट हो जाएगा, ठीक है। अब जो जो Notification Release की गई है उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तैंतीसवां कन्वोकेशन जो IGNOU की तरफ से 17 फरवरी 2020 को कंडक्ट करवाया गया था, उसमें जो भी स्टूडेंट ने अपना Original Degree नहीं लिया था या फिर कॉन्वोकेशन में रजिस्ट्रेशन नहीं किया था, उनके लिए फिर से एक पोर्टल ओपन कर दिया गया है ताकि आप अपना Original Degree को कलेक्ट कर लो। याद रखना, जो प्रोविजनल Degree होता है आपका, जो मार्कशीट के साथ जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलता है, वो सिर्फ कॉन्वोकेशन होने तक वैलिड रहता है, उसके बाद से आपको Original Degree लेना पड़ता है। I don't know बहुत से स्टूडेंट क्यों Original Degree को इग्नोर करते हैं। अगर Original Degree आप नहीं लोगे तो आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट तो इनवैलिड हो जाता है कॉन्वोकेशन के बाद, तो फिर वो आप कहीं पे भी किस तरीके से अप्लाई करोगे जब तक Original Degree नहीं रहेगा तो, ठीक है। तो आप लोग Original Degree डेफिनेटली ले लेना, जो भी स्टूडेंट थर्टी, तैंतीसवां कॉन्वोकेशन में नहीं ले पाए थे, तो जिन्होंने ले लिया था उनका तो कोई दिक्कत नहीं है, जो नहीं ले पाए थे या अप्लाई नहीं कर पाए थे वो लोग फिर से इस पोर्टल पे आना होगा आप लोग को। छह सौ रुपये आप लोग को पेमेंट करना होगा। ये जो डिक्लेरेशन है इसके ऊपर क्लिक करोगे, I agree and proceed के ऊपर क्लिक करोगे, फॉर डिग्री डिप्लोमा इसके ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर पासवर्ड बोला जाएगा, तो उसके लिए पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना होगा, ठीक है। यहाँ पे enrolment number program code put करोगे, जैसे enrolment number program code put करोगे तो आपका नेम वगैरह सारा चीज आ जाएगा, उसके बाद से सबमिट करोगे तो हो जाएगा। सो जो भी स्टूडेंट तैंतीसवां कॉन्वोकेशन को अटेंड नहीं किए थे या फिर रजिस्ट्रेशन नहीं किए थे वो लोग डेफिनेटली कर लेना, ठीक है। उसके बाद से, अ, Result का अपडेट हुआ है 31 दिसंबर तक जितने भी स्टूडेंट का Result पेंडिंग था Result अपडेट किया गया है, लेकिन अभी भी अनफॉर्चुनेटली इतने अपडेट आने के बाद और यूजीसी का डेडलाइन देने के बाद भी कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक सभी स्टूडेंट का Result डिक्लेयर हो जाना चाहिए, अभी तक बहुत से स्टूडेंट हैं नॉर्थ ईस्ट के, सिलीगुड़ी रीजनल सेंटर और नॉर्थ ईस्ट के अभी भी स्टूडेंट का Result पेंडिंग है। मैंने जो उनका इवेल्युएशन सेंटर है शिलोंग में वहां पे भी बात किया, लेकिन उनके तरफ से भी वही कैजुअल रिस्पॉन्स है और अभी भी वहां पे चेकिंग प्रोसेस में है और अभी तक अपडेट नहीं किया गया। फिर भी आप लोग चेक कर लो, आज भी बहुत से स्टूडेंट हैं जिनका Result, अ, डिक्लेयर किया गया, जिनका पेंडिंग था, और साथ ही साथ Revaluation Result का भी अपडेट किया गया, कल ही अपडेट किया गया था, कल मैंने अपडेट नहीं किया, अ, बताया था आप लोग को, इसलिए मैं अभी बता रहा हूं। और अगर अभी तक अपडेट नहीं हुआ है तो आपको मेल करना पड़ेगा। इवेल्युएशन सेंटर का मेल एड्रेस है evaluation Delhi at the rate IGNOU dot A C dot in, उसी तरीके से evaluation Shillong at the rate IGNOU dot A C dot in. तो जो भी आप लोग का इवेल्युएशन सेंटर है, इवेल्युएशन और उसका नाम at the rate IGNOU dot A C dot in, वहां पे मेल कर दोगे तो आपका मार्क्स अपडेट हो जाएगा या जो भी अभी स्टेटस है वो बता दिया जाएगा, ठीक है। उसके अलावा जो Notification है वो है SC/ST का फी रिइंबर्समेंट को लेकर, जुलाई सॉरी जनवरी 2021 सेशन के लिए जो फ़ी रिम्बर्समेंट का ऑप्शन दिया गया है, वो ऑनलाइन जब आप लोग री रजिस्ट्रेशन करोगे ना, वहीं पे एक ऑप्शन दे दिया गया है। मैं आप लोग को कुछ अदर वीडियो में बता दूँगा, मैंने चेक किया था, वो अब ऑप्शन ऑनलाइन पोर्टल में ही आ रहा है। तो जब भी आप लोग री रजिस्ट्रेशन करोगे और जो भी एस सी से बिलोंग करते हैं तो वहीं पे आप लोग को ऑप्शन मिलेगा, वहीं से आप लोग का फ़ी रिम्बर्स हो जाएगा और आपको पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पहले आप लोग देख लेना कि ये जितने भी प्रोग्राम है, वो प्रोग्राम आपका है या नहीं है। सभी प्रोग्राम के लिए जो फ़ी रिम्बर्समेंट है वो नहीं दिया गया है। कुछ कुछ प्रोग्राम है टोटल हंड्रेड प्रोग्राम का यहाँ पे लिस्ट दिया गया है तो इसको आप लोग चेक कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, टेलीग्राम चैनल पे मैंने अपलोड कर दिया है, तो वहाँ से आप लोग देख लो कि अगर आपका प्रोग्राम इन सभी प्रोग्राम के लिस्ट में से है तो फिर आपको फी रिम्बर्समेंट मिलेगा। और ये नोटिस को भी पढ़ लेना, री रजिस्ट्रेशन के टाइम पे भी आपको फी रिम्बर्समेंट मिलेगा और फ्रेश एडमिशन के टाइम पे भी रीइम्बर्समेंट मिलेगा। ओके, उसके बाद से जो नोटिफिकेशन है वो है पनाजी रीजनल सेंटर की तरफ से। वहां पे भी सेम वही है जैसे मैंने आप लोग को पहले भी बताया था कि सभी रीजनल सेंटर को बोला गया है कि जो भी पुराने कॉन्वोकेशन हुए थे जिसमें स्टूडेंट ने Original Degree नहीं लिया था तो वो लोग अपना अपना Original Degree कलेक्ट कर ले। तो सभी रीजनल सेंटर की तरफ से एक एक करके नोटिफिकेशन आ रहा है। पनाजी रीजनल सेंटर की तरफ से भी नोटिफिकेशन आ गया है। तो ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्वोकेशन से लेकर तैंतीसवां कॉन्वोकेशन तक अगर आपने नहीं अपना डिग्री लिया है तो जैसे पनाजी रीजनल सेंटर से हो तो ये फिलअप कर देना, बाकी अदर रीजनल सेंटर से हो तो आपके रीजनल सेंटर की तरफ से नोटिफिकेशन आया हुआ है उसको चेक कर लो। और वहां पे जस्ट आप इन पर्सन भी जाओगे तब भी हो जाएगा, और अगर आप फॉर्म फिलअप करके भी भेज दोगे तब भी हो जाएगा। सभी अदर रीजनल सेंटर ने तो छह सौ रुपये रखा है और ये पनाजी रीजनल सेंटर ने सिर्फ चार सौ रुपये ही रखा है। तो ये आप लोग फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हो, जो भी पनाजी रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं उसको फिलअप करके सेंड कर दोगे तो आपको Original Degree बाई पोस्ट भेज दिया जाएगा या फिर जाके भी आप लोग ले सकते हो। तो पच्चीसवां कॉन्वोकेशन में अगर आपने अटेंड नहीं किया होगा तो ये फॉर्म है, उसके बाद से छब्बीसवां, सत्ताईसवां, उसी तरीके से जितने भी कॉन्वोकेशन हुए हैं अभी तक उसका यहाँ पे दिया गया फॉर्म अलग अलग करके, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और लास्ट में Grade Card Update कर दिया गया तीस दिसंबर तक, जितने भी स्टूडेंट का असाइनमेंट का मार्क्स पेंडिंग था उनका भी मार्क्स अपडेट कर दिया गया है, और जो भी Result अपडेट हुआ था, जो मार्क्स Grade Card में अपडेट नहीं किया गया था वो भी अपडेट कर दिया गया, तो वो भी आप लोग चेक कर सकते हो। ठीक, तो यही सब था इस वीडियो में। मैं आप लोग को ये सब इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये सब इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। अगर आप लोग चाहें तो ये चैनल को सपोर्ट भी कर सकते हो, उसके लिए भी INSTAMOJO का डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी मैं अवेलेबल हूँ, वहां पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। सभी चीज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.